हेलो स्टुडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हमने क्लास 10 का कॉडिनेट जोमेटर स्टार्ट किया था, आज हम उसके आगे की कुछ क्वेस्टन्स लिखेंगे, क्वेस्टन नमबर 3 जो है, यहाँ पे हमें 2 पॉइंट्स दिये गये हैं, और हमें इन 2 पॉइंट्स में जो डिस लेना है सबसे पहले, यहाँ लिखेंगे, को ओर्डिनेट्स, ओफ पॉइंट्स, आर, तो आपको इसको कॉंसिलिर क्या करना होता है, x1, y1, तो इसके कॉडिनेट्स है, 0, माइनस 3, तो यहाँ पे x1 का वैल्यू बनेगा, 0 और y1 का होगा, माइनस 3, similarly, कॉडिनेट्स, ओफ पॉइंट्स, तो इसके कॉडिनेट्स है, x2, y2, और कॉडिनेट्स में दे गए है, 0, 5 अपान 2, तो x2 के वैल्यू कितनी है, 0 है, और y2 के वैल्यू है, 5 बाई 2, अभी हमें पता है, क्या पता है हमें, हमें पता है, distance formula, so we know that, distance formula क्या होता है, distance between the points R and S, is equals to, under root of, yes, x2 minus x1 bracket square, plus y2 minus y1 bracket square. तो यहाँ पर simply value put कर दो, तो यहाँ पर आपको मिलेगा, root of x2, x2 के वैल्यू है, 0, so 0 minus x1, x1 भी है, यहाँ पर 0, so 0 minus 0 bracket square, तो इसके value 0 ही होगी, plus y2, y2 कितना है, 5 upon 2 minus y1, y1 is minus 3, so minus minus here, it will be plus, ठीक है, और bracket square कर देना है, ठीक है, next term क्या होगा अभी, root of, now 0 minus 0, 0, तो यह term नहीं लिखी तो भी चलेगा, यहाँ पर cross multiplication कर लेते है, ठीक है, तो यहाँ पर denominator में 1 होगा ही, यहाँ पर cross multiplication कर लेना है, 5 into 1, 5, और 2 into 3, 6, 5 plus 6, 11, upon 2 into 1, to bracket square, ठीक है, तो यहाँ पर आप इसका square निकाल सकते हो, यहाँ पर यह square इस root के साथ cancel भी कर सकते हो, तो यहाँ पर next time होगा, distance between the point R S, is equals to root of, now 11 square is 121, and 2 square is 4, तो finally हमें क्या करना होगा, यही देखना होता है कि 121 किसका square है, और 4 किसका square है, तो आप यह step में क्या कर सकते हो, यह root और यह square, यह दोनों को cancel कर सकते हो, क्योंकि root का meaning क्या होता है, अगर हम देखेंगे root X, तो root X का मतलब होता है, x raise to 1 by 2 right root का मतलब क्या होता है root का मतलब होता है कि उसकी जो power होती है यह 1 by 2 होती है और अगर हम किसी root का square करते है यहाँ पे root x square अगर हम आपे लिखेंगे तो हमें हम इसे कैसे लिख सकते है x raise to 1 by 2 bracket square right तो यह जो 1 by 2 और यह जो 2 होता है इन दोनों में multiplication होता है आपने laws of indices पड़े होंगे वहाँ पे एक formula था कि अगर x raise to m और bracket raise to n दिया जाता है तो आप इसे x raise to m into n लिखते हो right तो इसी तरह से हम इसे क्या लिख सकते है x raise to 1 by 2 into 2 तो यह 2 इस 2 के साथ cancel हो जाएगा और यहाँ पे system मिलेगा x इसलिए कही पर भी अगर root x का square दिया जाता है तो यह square इस root के साथ cancel हो जाता है तो यहाँ भी हम इसा लिख सकते है distance of r s तो यह 121 square है 11 का और 4 जो square है यह है 2 का therefore the distance between the point r and s is 11 by 2 unit तो screenshot ले लो यह note down कर लो next question है point l दिया गया है 5 minus 8 और point m है minus 7 minus 3 तो जैसे हमने अभी question solve किया था उसी तरह से इसे भी solve करना है सबसे पहले solution लिखना है let उसके बाद coordinates लिख लेना है coordinates coordinates of point l तो यह से बादा x1 y1 consider कर लो and that is equals to first point is 5 minus 8 similarly for the second point coordinates of point m यह भी हमें दिया गया है minus 7 minus 3 तो बेटा यहाँ पे हम क्या करते है यहाँ पे हम x2 y2 consider करते है right x2 y2 equals to m और coordinates क्या है minus 7 minus 3 उसके पाद हमें क्या पता होता है उसके पाद हमें पता होता है distance formula so here we will write we know that distance formula the distance formula क्या है we know that को हो या फिर बादा हमें पता होता है फिर से x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square तो बेटा हमें पेवाली पुट करो दो भी root of x2 कितना है x2 है minus 7 so minus 7 minus और x1 कितना है x1 है 5 bracket square ठीक है similarly plus अभी y2 y2 कितना है minus 3 और y1 कितना है minus 8 तो देखो बाटा यहाँ पे जो y1 है यह minus 8 है और यह जो formula है यहाँ पर भी minus है तो minus into minus यह क्या बनेगा plus बनेगा so minus 3 plus 8 bracket square so here you will get root of minus 7 minus for you minus 12 bracket square plus minus 3 plus 8 plus 5 bracket square जो बड़ा होता है उसे का sign हम लेते है तो यहाँ पर minus 3 और यहाँ पर plus 8 है तो इन दोनों में बड़ा को है 8 है इसले इसका sign जो है हमने यहाँ पर plus लिया हुआ है आगे तो आगे यहाँ पर क्या हुआ बड़ा होगाँ therefore, distance between L M is equals to root of now minus 12 square तो minus 12 का square केतना होगा? 144 plus 5 square is 25 therefore, distance between L M is equals to root of 4 plus 5 9 4 plus 2 6 1 as it is 169 किस का स्क्क्यर है 13 का स्क्यर है therefore, distance between the point L and M is equals to 13 तो चलो screenshot लेलो या note down कर लो देखो बटार next question जो है उसी तरह का है point T दिया गया है minus 3, 6 point R दिया गया है 9, minus 10 so by regular method here we can write the coordinates of point T, X1, Y1 और उसके coordinates दिये गए जे हो लिए ना है similarly coordinates of point R, X2, Y2 R के जो coordinates से हो लिए लिए ना है उसके बाद यहां के आप दिसक्ते हो we know that aplit by using distance formula distance formula is going to happen distance looking between T or R therefore under draw याप है formula X2 minus X1 bracket square प्लस y2-y1 फ्रैकेट स्क्वेर, ठीके, इसमें वेरी फुट करतो, अंडर उटो, तो विटा, यहाँ पे x2 कितना है, x2 है 9, minus x1 है, minus 3, तब बताओ, वहाँ भी minus है, यहाँ प्रज माइनस है, माइनस माइनस क्या होगा, यह बज्जा है का प्लस, 9 प्लस 3, ब्रैकेट स्क्वेर, प्लस, यहाँ आपके y2 कितना है, y2 वह है, minus 10, minus 5 कितना है, 6, ब्रैकेट स्क्वेर, ठीके विटा, आगे, आगे हम सौराइज जेए से, root of 9 plus 3, 12, square, plus, minus 10, minus 6, ब्रैकेट स्क्वेर, नगे स्क्वेर, टैके, आगे, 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 दो रोट स्क्वेर, 12 कितना होगा, 144, plus, 16 कितना होगा, कि यह माइस का स्वेयर करें पर फ्लस ही बरने वाला है 16 का स्वेयर होगा 226 ठीक है अभी नुट पया होगा हुआ है नागी होगा रूट ओओ 4 plus 6 10 वा नहीं हाट क्या इए वहा है 1 plus 5 6 6 plus 4 अगे टें अगे 1 क्या इए वहा है 1 plus 2 3 3 plus 1 तो हम हमें फाल है 400 तो 400 इसका स्वेयर का 20 का राइट सो इसका इस तो इस पुटेंट इस प्रिए प्रिशंच का यहाँ पर हमें दो पॉइंट्स दिये गए है point w है इसके coordinates है minus 7 by 2,4 point x है और इसके coordinates है 11,4 so by regular method यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे coordinates of point w x1, y1 और w के जो coordinates आपको दे गए है वो लिख लेना है यहाँ पर similarly for the point x also you will write coordinates of point x is x2, y2 and x is nothing but 11,4 जो आपको दे आ गया है तो यहाँ पर लिखना है by distance formula तो distance between the point w and x यह निकालना है इसलिए इसका formula होता है हमारे पास root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square ठीक है तो root of x2, x2 कितना बेटा यहाँ पर x2 के value है 11 minus x1 कितना है x1 है minus 7 by 2 तो यह minus minus plus 7 by 2 बनेगा plus y2 कितना है 4 है, y1 कितना है 4 है, bracket square तो यह 4 minus 4 तो 0 यह बनने वाला है और यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर cross multiplication करेंगे इसके denominator में 1 है 11 into 2, 22 1 into 7, 7 22 plus 7, 29 upon 2 1 2, bracket square तो हमें पता है square root और square cancel होते, यह फिर आप इसका square करके फिर से वही step लिख सकते हो तो मैं directly हाँ पर लिक देता हू distance between the point w x is equals to 29 upon 2 units तो देखो में बहुत easy questions है इसकी practice करना है, इसका screenshot लेलो और नोड़ घड़न कर लो yeah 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 I